नमस्कार, Nation News में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बात करेंगे बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर, क्योंकि बिहार विधानसभा चुनाव अब नजदीक है, बहुत कम दिन बचे हैं जहां पर बिहार में अब मतदान भी शुरू हो जाएगा। और इस बीच LJP के सुप्रीमो, लोक जनशक्ति पार्टी के सुप्रीमो चिराग पासवान अपने विजन को लेकर, बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट को लेकर वो अब बिहार के कोने-कोने में जाकर जनता से रूबरू हो रहे हैं और कह रहे हैं कि उनके पार्टी को वोट दिया जाए, क्योंकि वो युवाओं के बारे में सोच रहे हैं और बिहार को पहले नंबर के दर्जे पर लाने का सोच रहे हैं। इस बीच में चिराग पासवान जो कि LJP के सुप्रीमो हैं, अध्यक्ष हैं, वो sitamarhi गए। माता सीता के जन्मस्थान पर चिराग पासवान पहुंचे, जहां पर मां जानकी के मंदिर में जाकर चिराग पासवान ने पूजा अर्चना की, साथ ही साथ अपने पार्टी के जीत की प्रार्थना भी की। मौके पर LJP सुप्रीमो के साथ वहां sitamarhi से, sitamarhi के सुरसंड से LJP के प्रत्याशी अमित कुमार उर्फ madhav choudhary भी मौके पर मौजूद रहे। साथ ही साथ चिराग पासवान ने मंदिर में पूजा अर्चना की। आप वीडियो में देख सकते हैं किस तरह चिराग पासवान मां जानकी के मंदिर में पूजा अर्चना कर रहे हैं। वहां पर माता से, माता, माता के मंदिर में जाकर उन्होंने अपना मत्था टेका और अपनी जीत की प्रार्थना कर रहे हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि अब बिहार विधानसभा का जो ये चुनाव नज़दीक है, ये खुद में बहुत ही ऐतिहासिक है, क्योंकि ये कोरोना काल में हो रहा है। कोरोना में किसी ने नहीं सोचा कि बिहार विधानसभा का चुनाव होगा, लेकिन हो रहा है और हर एक राजनीतिक दल जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं, दिन रात लगे हुए हैं कि मतदान से पहले पहले वो जनता को इतना ज़्यादा अपने बीच में जाकर वो अपनी बात रख सकें कि जनता उनको वोट दे। और चिराग पासवान भी sitamarhi गए, sitamarhi जाकर उन्होंने वहां के जनता से रूबरू हुए, LJP को वोट करने के लिए कहा, अपील किया और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि उनका जो ये विजन है बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, उसको लेकर वो चल रहे हैं इस बार के चुनाव में और अगर उनकी सरकार बनती है तो वो ज़रूर इस पर काम करेंगे। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि इस बार के चुनाव में वो अपने पिता स्वर्गीय रामविलास पासवान को भी बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, क्योंकि चिराग का कहना है कि हर बार के चुनाव में वो उनके पिता उनके साथ रहा करते थे, लेकिन इस बार हाल ही में हमने अपने पूर्व केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान जी को खो दिया और चिराग पासवान अब अकेले पार्टी की जिम्मेदारी लेकर इस चुनावी रण में उतर चुके हैं। साथ ही साथ अब इसी बीच वो sitamarhi चले गए। sitamarhi में उन्होंने मां जानकी के मंदिर में पूजा अर्चना की, माता सीता के दर्शन किए, प्रभु श्री राम के दर्शन किए और साथ ही साथ अपनी पार्टी की जीत की कामना की। और मौके पर उनके साथ सुरसंड के प्रत्याशी, लोजपा प्रत्याशी अमित कुमार उर्फ madhav choudhary भी मौजूद रहे। तो अब देखना तो ये होगा कि जिस तरह, क्योंकि जीतोड़ मेहनत चिराग पासवान कर रहे हैं, हर एक पार्टी के नेता कर रहे हैं, अब ये आने वाला वक्त बताएगा। 10 नवंबर वो ऐतिहासिक दिन होगा बिहार के लिए कि बिहार की सरकार आखिर किसकी बनेगी। तो अब ये देखने के लिए अब तो लंबा वक्त है भी नहीं ज़्यादा, बहुत कम वक्त में पता चल जाएगा कि आखिर सरकार किसकी बनेगी। फिलहाल के लिए दीजिए मुझे इजाज़त और देखते रहिए Nation News को और विधानसभा के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।